आपके सामने IBPS SO का एक एग्जांपल है, IBPS RRB SO IT example है और साथ ही साथ बहुत सारे इंश्योरेंस सेक्टर में भी आपके पास ऑप्शंस बनते हैं। ये लास्ट वीडियो में मैंने चर्चा करी थी, बस एक रिवाइज के फॉर्म में मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे एक रिवाइज के फॉर्म में मैंने आपको यहाँ पे बता दिया। आ, अगर आप SO IT की तैयारी करना चाह रहे हैं तो जैसे मैंने बोला कि आपका मेजर सब्जेक्ट जो बनेगा वो आपका IT का पेपर बनेगा, लेकिन जो आप बाकी जो सब्जेक्ट होते हैं बैंकिंग के सब्जेक्ट, जैसे आपका रीजनिंग, मैथ, क्वांट, वो भी आपको पढ़ना पड़ेगा। आरआरबी के लिए तो आपको जीए भी पढ़ना पड़ेगा। तो इन शॉर्ट कहने का मतलब है कि उन सारे सब्जेक्ट पे भी आपका फोकस होना चाहिए, क्योंकि अगर आप फाइनल सिलेक्शन के बारे में बात करते हैं तो छोटी-छोटी चीजों को भी ध्यान में आपको रखना पड़ता है। तो ये हो गई पहली बात। दूसरी पॉइंट पे मैं आपको बता दूं कि <clears throat> opportunities यहाँ पे ऐसा नहीं कि बहुत बड़ा है, लेकिन चूंकि वैकेंसी बहुत ज्यादा नहीं है, लोग बहुत गिने चुने आते हैं, तो उससे फायदा ये होता है कट ऑफ बहुत कम जाता है। It's a low cut off exam होता है। तो बस आप चीजों को पहले धीरे धीरे समझना स्टार्ट कीजिएगा तो ज्यादा अच्छा आपके लिए होगा। तो ये मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया क्या एक सिस्टम होने वाला है एग्जाम। तो चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं। पहला चैप्टर के बारे में बात कर रहे होंगे यहाँ पे। तो सबसे पहला जो चैप्टर आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम के बारे में बात कर रहे हैं। डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। डेटाबेस के आज ये इसकी पहली क्लास है, तो हम लोग आ, कुछ बेसिक चीजों पे डिस्कस कर रहे होंगे, ठीक है, फिर क्वेश्चंस पे आ रहे होंगे। डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम पे हम बात कर रहे हैं यहाँ पे, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, ठीक है। जब हम डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम के बारे में हम बात करते हैं तो ये क्या है, सिंपल सा बात है, इसके बारे में क्या कहा जा सकता है। तो ये एक मेरा सॉफ्टवेयर सिस्टम है, ये एक मेरा सॉफ्टवेयर पैकेज है which is used to manage database. यानी हम कह सकते हैं it's a system, it is a system which is used to manage, which is used to manage database, used to manage database, manage database. ये एक ऐसा सिस्टम है जो डेटाबेस को हैंडल करने में इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। ये database management system core part है। अब डीबीएमएस के बाद अगर मैं बात करता हूँ, पहले डीबीएमएस बना, उसके बाद इन्हेंसमेंट आपका होने लगा, ठीक है। हम डीबीएमएस के बारे में बात करते हैं, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम के बारे में, ठीक है। यानी एक सिस्टम है, एक सॉफ्टवेयर पैकेज है जो डेटाबेस को हैंडल करने में इस्तेमाल में लाया जाता है, ठीक है। अब डीबीएमएस है, डीबीएमएस से एनहेंस करके आरडीबीएमएस बना है, आरडीबीएमएस मेरा बना है, आरडीबीएमएस बना है, ओओआरडीबीएमएस बना है, ये सब है जो इसका एनहेंसमेंट है, ठीक है। तो आज के दौर में हम लोग जो मोस्टली चीजें बात कर रहे हैं, यहां से बात कर रहे हैं आरडीबीएमएस। जितने भी पैकेज पे हम काम करते हैं, एसक्यूएल सर्वर पे बात करते हैं या पोस्टग्रेएसक्यूएल पे बात करते हैं या फिर हम ओरेकल पे काम कर रहे हैं, माई एसक्यूएल पे काम, किसी भी पे काम कर रहे हैं, we have a basic knowledge about the RDBMS. RDBMS क्या है इसके बारे में जानकारी होनी चाहिए। तो मेन है कि इसी से चीजें इन्फ्लुएंस होकर आगे बढ़ी है, शुरुआत इसका यहाँ पे है। तो यहाँ पे कॉन्सेप्ट ये भी बन जाता है कि क्या डीबीएमएस आरडीबीएमएस नहीं है या आरडीबीएमएस डीबीएमएस नहीं है।
आप तो यहाँ पे ये दिमाग में रखिएगा कि जितना भी आपका आरडीबीएमएस होगा वो डीबीएमएस होगा, जितना भी आरडीबीएमएस होगा वो डीबी, यानी एमएस एक्सेस है वो आरडीबीएमएस है तो उसको डीबीएमएस भी बोला जा सकता है, ठीक है। अगर आरडीबीएमएस है तो उसको डीबीएमएस भी बोला जा सकता है। ओरेकल है, अगर वो आरडीबीएमएस है तो उसको डीबीएमएस भी बोला बोला जा सकता है। लेकिन जो डीबीएमएस होगा वो मेरा आरडीबीएमएस नहीं होगा, इसका कोई गारंटी नहीं है कि सारा डीबीएमएस आरडीबीएमएस होगा। आपको पुराने जमाने के पैकेज में आपको बताता हूं, डी बेस का नाम आपने सुना होगा, डी बेस का नाम सुना होगा, आपने फॉक्स बेस का नाम सुना होगा, फॉक्स बेस का नाम सुना होगा। तो ये वो सारे पैकेज, डीबी बेस हो गया, फॉक्स बेस हो गया, डीबी वन, डीबी टू, ये वो एक ऐसे पैकेज थे, ऐसे सॉफ्टवेयर पैकेज थे जो कहीं ना कहीं डेटा को ना या तो कॉलम वाइज स्टोर करवाते थे या तो रो वाइज स्टोर करवाते थे। It's not for the tabular form. तो दैट्स वाई हम लोग ये बोल सकते हैं कि आ, ये जो है ये इसका पार्ट होगा, लेकिन ये इसका पार्ट होगा, इट्स नॉट अ गारंटी, ठीक है, समझ में आ गया। तो अब यहां से की एलिमेंट निकला है आरडीबीएमएस के बारे में कि आरडीबीएमएस किसे कहा जा सकता है, व्हाट इज द, ठीक है, आरडीबीएमएस, ठीक है। तो दो तीन तो बेसिक फंडामेंटल पार्ट है, बेसिक फंडामेंटल पार्ट है प्यारे बच्चों। और जैसे कि आपको पता है कि बेसिक फंडामेंटल में क्या आ जाएगा, कोई भी आरडीबीएमएस पैकेज होगा वो डेटा के बीच में रिलेशन बना सकता है। आ, वो क्या कर सकता है, तो रिलेशन डेवलप कर सकता है वो डेटा के बीच में रिलेशन। ये सबसे बड़ा एडवांटेज है इसका। आरडीबीएमएस इतना पॉपुलर यही है, इसलिए बहुत बड़ा एडवांटेज है कि वो रिलेशन बना। रिलेशन बनाने का मतलब क्या है कि अगर मान लो कि कोई भी, आप इसको एक रियल लाइफ एग्जांपल से देता हूं मैं, बहुत अच्छे समझ में आ जाएगा, ठीक है। अगर मान लीजिए एक अपार्टमेंट पे हम लोग रह रहे हैं, एक अपार्टमेंट में मेरा फ्लैट नंबर वन है, फ्लैट नंबर टू है, एक ए बी दोनों हमारा फ्लैट है, अब दोनों को जाना है दिल्ली से आगरा, ठीक है, दोनों को दिल्ली से आगरा जाना, सेम वेन्यू पे, सेम लोकेशन पे। तो अगर हमारा और आपका रिलेशन बना रहेगा, we if have relative to each other, तो फायदा क्या होगा मेरा? फायदा ये हमारा होने वाला है कि हम, ऐसा हो सकता है कि एक ही कार से दोनों चले जाएं, फ्यूल की बचत होगी, समय की बचत होगी, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि यार कि आप मेरा काम कर दें तो मैं आपके थ्रू ही वो काम करवा दूं, तो मेरा भी रिसोर्स बच जाएगा। तो दैट मीन्स अगर हम दो डेटा के बीच में रिलेशन बना पाएंगे ना, तो बहुत सारा मेरा क्वेरी स्टेप है वो समराइज हो जाता है। जो काम हम चार स्टेप में करेंगे वो हम दो स्टेप में कर सकते हैं, ठीक है। हमें मल्टीपल दोनों के लिए इंडिविजुअल इंडिविजुअल कोड लिखने की जरूरत नहीं, हम दोनों को कंबाइन करें एक कोड पे काम कर सकते हैं। तो that's a lots of resource saving हमारे पास होता है, क्वेरी समराइज हो जाता है, मेरा डेटा भी बच जाता है, मेरा मेमोरी स्पेस भी बचना स्टार्ट हो जाता है। तो ये सब बेनिफिट है आरडीबीएमएस का। अब क्या है, तो ये पहला एक रिलेशन हो गया। दूसरा इसके बारे में बोला जाता है कि ये टेबुलर फॉर्म में ये स्टोर कर सकता है, ठीक है, ये टेबुलर फॉर्म में ये हम स्टोर करता है डेटा जो भी है टेबुलर फॉर्म में। आ, जो टेबुलर फॉर्म में नहीं कर रहा है, इट्स नॉट real example of RDBMS, वो आरडीबीएमएस नहीं है। दूसरा पॉइंट यहाँ पे मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि आरडीबीएमएस के रिगार्डिंग एक साइंटिस्ट है जिनका नाम था डॉक्टर ई एफ कोड, ठीक है। डॉक्टर ई एफ कोड ने आ, आपने पढ़ा भी होगा, कभी कभी सुना होगा, इसमें इन्होंने बारह रूल दिया था, इन्होंने ट्वेल्थ रूल दिया था। ये पूछा भी जाता है कितने रूल्स दिए थे, ठीक है। तो बारह रूल दिया था और इन्होंने बोला ये था कि कोई भी अगर पैकेज बारह में से अगर आठ दस भी अगर कोई फॉलो कर देता है तो उस पैकेज को आप आरडीबीएमएस बोल दो। तो आरडीबीएमएस के रिगार्डिंग डॉक्टर ई एफ कोड ने बारह रूल दिया, तो पूरा आरडीबीएमएस इन्हीं के रूल पे चलता है, ठीक है। क्वेरी कर सकते हैं, टेबुलर फॉर्म में स्टोर कर सकते हैं, there are lots of rules in there. तो ये आप याद रखिएगा, ट्वेल्व रूल पे ये काम कर रहा होता है। तो this is the basic fundamental of RDBMS. दूसरे पॉइंट पे आते हैं, एक छोटा सा यहाँ पे पॉइंट है जो आपको समझना चाहिए कि <clears throat> डेटाबेस के बारे में हम अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे एक पॉइंट हमें चर्चा करना पड़ेगा, that is a database model के बारे में। डेटाबेस मॉडल के बारे में हम लोग चर्चा कर रहे होंगे, ठीक है। डेटाबेस मॉडल कहने का मतलब क्या है, लॉट्स ऑफ मॉडल। तो सबसे जो प्रैक्टिकल मॉडल है जो हम लोग यूज कर रहे हैं वो क्या है, रिलेशनल मॉडल है, ठीक है। हमारा वो रिलेशनल मॉडल है जो हम लोग डेटाबेस स्टोर करते हैं, रिलेशनल मॉडल हो गया, रिलेशनल मॉडल मेरा हो गया, ठीक है। यानी कि वो डेटाबेस जो टेबल फॉर्म में डेटा स्टोर कर सकता है वो मेरा रिलेशनल मॉडल है। अच्छा, अब, अब यहाँ पे डेटाबेस के बारे में ये दिमाग में रखिए, आप पहले ये सोच के देखिए कि क्या डेटाबेस पूरा मतलब एक ही डेटाबेस हर जगह इंप्लीमेंट होगा? नहीं। अगर हम एक दुकान का सॉफ्टवेयर बना रहे हैं तो उसके लिए अलग डेटाबेस, वो एक सेंट्रल पीसी बेस्ड डेटाबेस काम कर लेगा। लेकिन वही अगर हम किसी कॉलेज के बारे में जहां पे मिलियंस ऑफ डेटा, मतलब किसी ऐसा संस्था के बारे में जहां पे millions of data, Facebook millions of data है, कॉलेज में लाखों सैकड़ों डेटा है, तो उस जगह के लिए क्या सेम पैकेज काम करेगा? नहीं, क्योंकि सेम पैकेज काम नहीं कर सकता हर जगह, हर जगह की रिक्वायरमेंट अलग है। इसी वजह से अलग अलग तरह के रिलेशनल मॉडल की, अलग अलग तरह के डेटाबेस मॉडल की नीड पड़ी। तो रिलेशनल मॉडल उसे बोला गया कि एक ऐसा मॉडल जो टेबुलर फॉर्म में डेटा स्टोर कर देगा उसको रिलेशनल मॉडल बोल दो, ठीक है। एमएस एक्सेस है, टेबुलर फॉर्म में कर रहा है, कह दो भाई, ठीक है। इसके बाद आया मेरा नेटवर्क मॉडल आया, नेटवर्क मॉडल, ठीक है। नेटवर्क मॉडल क्या बोल रहा है कि अगर कोई ऐसा डेटाबेस पैकेज हमारे पास है जो क्लाइंट सर्वर के फॉर्म में डेटा स्टोर कर सकता है, जो क्लाइंट और सर्वर के फॉर्म में डेटा स्टोर कर सकता है, ठीक है, जो मेरा क्लाइंट है और सर्वर के फॉर्म में डेटा स्टोर कर सकता है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, उसे हम लोग कहते हैं नेटवर्क मॉडल। जो क्लाइंट और सर्वर के फॉर्म में डेटा स्टोर कर पाएगा उसे हम लोग कहेंगे रिलेशनल मॉडल। ये हो गया इसके बारे में। I hope you getting the point, समझ में आ गया। तो ये हो गया इसके बारे में। अब ये क्लाइंट सर्वर कहने का मतलब क्या, अगर मान लो कि मेरा कॉलेज है और कॉलेज में हम क्या करते हैं, रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिलअप करवाते हैं, एग्जामिनेशन फॉर्म फिलअप करवाते हैं, तो जाहिर सी बात है कि एक मेरा जो सॉफ्टवेयर है वो कहाँ इंस्टॉल है, मेरे सर्वर पे इंस्टॉल है, डिप्लॉय मेरे सर्वर पे है, और आप कहीं से भी उसको रिमोटली एक्सेस कर पा रहे हो, ठीक है, कहीं से भी फॉर्म फिलअप कर पाते हो। तो ये कैसा मॉडल है, ये रिलेशन डेटाबेस आपके पास नहीं है, ठीक है, डेटाबेस आपके पास, सेंट्रलाइज सिस्टम भी तो इसी तरह काम करता है। सेंट्रलाइज डेटाबेस मॉडल के बारे में बात करते हैं, उसमें भी तो यही काम होता है कि एक सेंट्रल लोकेशन पे डेटाबेस रखा गया, एक सेंट्रल लोकेशन पे डेटाबेस रखा गया है, कोई भी उसको एक्सेस कर पाएगा, मतलब डेटाबेस एक्चुअल में एक जगह पे रखा गया है, ठीक है। ऐसा नहीं कि आपके सिस्टम में भी डेटाबेस मैंने इंस्टॉल करके रखा है, वो मेरे सिस्टम में इंस्टॉल है, आप बस एज अ क्लाइंट यूज कर पा रहे हो। तो ये एक तरह का नेटवर्क मॉडल हो गया, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करता हूं, हमारा होता है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड मॉडल, ठीक है, object oriented model, object oriented model, object oriented model कहने का मतलब क्या है कि सबसे अच्छा इसका एग्जांपल है कि आज की डेट में हम क्या कर पा रहे हैं, मल्टीमीडिया डेटा भी स्टोर कर पा रहे हैं, ठीक है। मल्टीमीडिया डेटा हम सिर्फ नाम स्टोर नहीं कर पा रहे हैं, सिर्फ हम ऑडियो स्टोर नहीं कर पा रहे हैं, सॉरी नाम और डिटेल नहीं, हम आज के वीडियोस और ऑडियो भी स्टोर, ये ऐसा इसलिए कर पा रहे हैं क्योंकि आ, बहुत सारे ऐसा सॉफ्टवेयर पैकेज है, ओरेकल का एक्सटेंडेड वर्जन आ गया, पोस्टर एसक्यूएल आ गया, मोंगो डीबी वगैरह जो आजकल चल रहा है बहुत ज्यादा। तो ये सब क्या है, ये सब ऐसा पैकेज जो मेरा हो गया कि भाई हम क्वेरी जो करेंगे ना, हम वीडियो पे भी क्वेरी कर पाएंगे, हम इस पे भी मतलब मल्टीमीडिया डेटा पे भी कर पाएंगे। तो वो कैसा हो गया, ये ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड मॉडल हो गया। एक, एक मैंने एग्जांपल दिया कि मल्टीमीडिया, तो यहाँ का जो की एलिमेंट है वो क्या है कि ये रियल वर्ल्ड ऑब्जेक्ट का इस्तेमाल कर सकता है, ये रियल वर्ल्ड ऑब्जेक्ट का इस्तेमाल कर सकता है, ये रियल वर्ल्ड क्लास का इस्तेमाल कर सकता है, जो उप्स के जो फीचर होते हैं वो सारा ये इंप्लीमेंट कर सकता है, इनहेरिट भी कर सकता है चीजों को। तो ये मेरा हो गया ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड मॉडल, ठीक है। उसके बाद मेरा होता है हिरारिकल मॉडल। हिरारिकल मॉडल, ये हिरारिकल मॉडल क्या हो गया, यानी कि अब मैंने जैसे बताया कि भाई मेरा कॉलेज है हजार दो हजार, ठीक है, माई एसक्यूएल जो है आपका रिलेशनल मॉडल में आ जाएगा और वो मेरा डेटाबेस मॉडल पे भी, वो नेटवर्क मॉडल भी कहलाएगा। अच्छा, एक बहुत अच्छा एक आ, मैं चीजें क्लियर कर देता हूँ कि अगर जैसे ओरेकल मान लो 11 के बारे में बात करता हूँ, ओरेकल 11 अगर मान लीजिए नेटवर्क बेस्ड डेटाबेस मॉडल है या माई एसक्यूएल है नेटवर्क डेटाबेस मॉडल है, क्या वो रिलेशनल नहीं होगा? होगा, ठीक है। जो जहां पे भी टेबल बन रहा है वो रिलेशन है, वो कोई भी सॉफ्टवेयर पैकेज जो सर्वर बेस्ड के लिए सर्वर साइड प्रोग्रामिंग किया जाता है वो आपका नेटवर्क है। वो डेटाबेस का पैकेज जो ऑब्जेक्ट और क्लास को यूज कर पा रहा है वो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड है, ठीक है। तो हो सकता है कि एग्जांपल बहुत ज्यादा मैच कर जाए, एक एग्जांपल बहुत जगह देखने को मिले, ठीक है, वो इसका पार्ट हो गया। हिरार्किकल मॉडल जो पेरेंट और चाइल्ड के फॉर्म में काम करता है, ठीक है, पेरेंट और चाइल्ड के फॉर्म में। अब आपके दिमाग में सर ये पेरेंट और चाइल्ड क्या होता है, थोड़ा सा ये अजीब लग रहा है, ठीक है। तो नॉर्मली क्या है, बात ऐसे समझिए कि नेटवर्क मॉडल से थोड़ा सा ये एक्सटेंडेड पार्ट है। आप इसको ऐसे समझ सकते हैं कि नेटवर्क मॉडल हो सकता है कि आपका इंट्रानेट हो और हिरारिकल मॉडल है वो आपका इंटरनेट हो। इंटरनेट सिस्टम पूरा हिरारिकल मॉडल पे ही काम कर रहा है ना। अभी अगर बात करते हैं कि ये हमारा वोटिंग सिस्टम हो, हमारा वोट होने वाला है, तो वोट किस तरह जाएगा? हम डिस्ट्रिक्ट वाइज वोट करेंगे तो डिस्ट्रिक्ट का सारा वोट है वो डिस्ट्रिक्ट में कलेक्ट होगा, उसके डेटाबेस में जाएगा सारा, ठीक है। अब वो डेटाबेस को एक्सेस कौन करेगा? तो भाई स्टेट एक्सेस करेगा। उस एक्सेस स्टेट को एक्सेस कौन करेगा? तो वो मेरा करेगा कौन? तो आ, मतलब सेंट्रल एक्सेस करेगा। तो ये मल्टीपल हिरारिकल में डेटाबेस स्टोर किया जाता है, ठीक है। कंफ्यूजन दूर हो गया। तो हिरारिकल सबसे बड़े पैमाने पे काम। इसके अलावा और भी जैसे सेंट्रलाइज्ड डेटाबेस सिस्टम हो गया, यानी कि डेटा एक सेंट्रल सर्वर पे रखा गया। एक होता है डिस्ट्रीब्यूटेड डेटाबेस भी होता है, ठीक है। मैं थोड़ा सा आर्किटेक्चर पे जा रहा हूँ, थोड़ा बहुत आप समझिएगा उसको। तो ये तो मॉडल हो गया, ठीक है, ये नॉर्मल मॉडल है जो हम लोग इस्तेमाल करते हैं। तो इसके बाद थोड़ा सा आर्किटेक्चर पे अगर बढ़ बढ़ रहे हैं तो आर्किटेक्चर में normal centralise centralise database architecture, यानी कि डेटाबेस जो है वो सेंट्रल सर्वर पे जैसे नेटवर्क में इस्तेमाल किया जाता है। एक होता है डिस्ट्रीब्यूटेड, यानी कि डेटाबेस सिर्फ एक जगह नहीं है, मल्टीपल जगह स्टोर है। उदाहरण के तौर पे अगर हम लोग ऑनलाइन परचेजिंग जो करते हैं, ऑनलाइन जो परचेज करते हैं, वो क्या होता है कि अगर मान लो कि हम फ्लिपकार्ट से जाके एक ये पेन का ऑर्डर कर रहे हैं, मान लो कि ये लग्जर का पेन है ये, ठीक है। तो जब मैं पेन का ऑर्डर करने गया तो फ्लिपकार्ट का सर्वर भी यूज हुआ, यानी फ्लिपकार्ट का भी डेटाबेस हिला होगा, ठीक है। लग्जर का डेटाबेस भी हिला होगा, यहाँ से भी डेटा हिला होगा, ठीक है। मैंने पेमेंट किया एसबीआई से, तो एसबीआई का डेटाबेस भी हिला होगा, ठीक है, उसका भी डेटाबेस यूज हुआ होगा, ठीक है। कुरियर किया मैंने ई कार्ड से, तो ई कार्ड का भी सर्वर यूज हुआ होगा। तो ये पूरा जो फिनोमिना है वो क्या हो गया मेरा, ये पूरा मेरा हो गया एक तरह से हिरारिकल, ये तरह से हो गया आपका क्या, तो ये डिस्ट्रीब्यूटेड डेटाबेस, यानी कि डेटाबेस एक सेंट्रल लोकेशन पे मल्टीपल लोकेशन पे स्टोर है, ठीक है। क्लियर है, समझ में आ गया यहाँ पे। अब इसी तरह एक पीयर टू पीयर भी होता है, नॉर्मल हम लोग बात करते हैं जैसे कि हम लोग चार सिस्टम को जोड़ के टेस्टिंग पर्पज से करते हैं, वो पीयर टू पीयर भी हो जाएगा। तो बेसिकली ये अलग अलग मॉडल है हम लोग यहाँ पे इस्तेमाल करते हैं। आप जो चीजें समझ रहे हैं, आपको जो समझना है बेसिकली आपको रिलेशनल मॉडल के इर्द गिर्द चीजें घूमना, और इधर भी टच हो, जैसे ट्रांजैक्शन सिस्टम जब पढ़िएगा तो आपको हिरारिकल पे वो बेस्ड होगा, ठीक है। तो कहने का मतलब है ये सबसे ही चीजें आगे इन्फ्लुएंस होगी, ठीक है। तो ये हो गया रिलेशनल टाइप ऑफ मॉडल, किसके क्या क्या एलिमेंट है। क्वेश्चन यहाँ से ये बन सकता है इन दैट इनमें से कौन सा मॉडल है या नहीं है, या इसमें से कौन सा की एलिमेंट किसका है, ऐसे करके क्वेश्चन बन सकता है। ये फंडामेंटल क्वेश्चंस बन सकता है, ठीक है। कुछ फंडामेंटल क्वेश्चंस भी आपके एग्जाम में टकराएंगे। अब आगे के बारे में बात करते हैं और यहाँ पे एक थोड़ा सा मैं चर्चा करूंगा आर्किटेक्चर के बारे में, ठीक है। आप इसको बोल सकते हैं लेवल ऑफ डेटाबेस इसको बोल सकते हैं, लेवल ऑफ डेटाबेस, ठीक है, लेवल ऑफ डेटाबेस बोलो, थ्री टीयर आर्किटेक्चर भी बोल सकते हैं इसको, थ्री टीयर, ठीक है, थ्री टीयर आर्किटेक्चर। जैसे कि हम कोई भी अगर डेटाबेस स्टोर करते हैं ना, तीन लेवल पे स्टोर होता है। कैसे तीन लेवल पे स्टोर होता है, ठीक है। अगर मान लो कि मैं लिखता हूं कि आ, मेरा नाम है वो विवेक है, माय नेम इज विवेक, मेरा नाम है वो क्या है, वो आपका विवेक है, ठीक है। तो ये विवेक क्या हो गया यहाँ पे, ये विवेक जो आपका है वो आपका क्या है, तो विवेक आपको दिख रहा है, जो आपको दिखता है। अब विवेक क्या है, तो विवेक नाम फील हुआ, ये एक कैरेक्टर है, ये कैरेक्टर स्ट्रिंग कोई भी हो सकता है, ठीक है। अब ये विवेक एक दो तीन चार पांच, पांच कैरेक्टर है, तो पांच कैरेक्टर के लिए कभी तो हार्ड डिस्क में कहीं जाकर स्टोर होगा। क्या हम आईबीपीएस का सर्वर अपने लैपटॉप में कॉन्फ़िगर कर सकते हैं? नहीं कर सकते, स्पेस ही नहीं होगा वहां पे, नहीं होगा ना। तो दैट मीन्स जब हम डेटाबेस डिजाइन करते हैं तो उसका फिजिकल स्ट्रक्चर भी दिमाग में रखा जाता है। तो ये फिजिकल स्ट्रक्चर है वो भी एक लेवल के तहत आता है, ठीक है। तो अब यहां समझिए कितने लेवल होते, तीन लेवल होते हैं। सबसे पहले हम लोग कहते हैं व्यू लेवल। सबसे पहले मेरा क्या है, तो व्यू लेवल होता है, ठीक है। उसके बाद मेरा होता है, उसके बाद मेरा होता है कॉन्सेप्चुअल लेवल, ठीक है। उसके बाद मेरा होता है फिजिकल लेवल, ठीक है। और इसको हम लोग हार्डवेयर लेवल भी, ये फिजिकल लेवल होगी, इसको हम लोग फिजिकल लेवल भी बोलते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं, ठीक है, ये तीन लेवल हो, कोई भी डेटा स्टोर है तो आपको विवेक जो दिखता है ना, आपको जो विवेक दिख रहा है वो यहाँ पे है, जो यूजर, ये विवेक आपको दिखता है, ठीक है, ये विवेक आपको दिख रहा है, तो ये आपका व्यू लेवल हो गया, ठीक है। ये विवेक कैरेक्टर है, ये आपका ये हो गया। विवेक मेरा 32 बिट स्पेस कंज्यूम कर रहा है, ये आपका ये हो गया। अब समझ में आ गया क्या होता है लेवल में। तो तीन लेवल पे कोई भी डेटाबेस स्टोर होता है, ये तीन लेवल पे स्टोर होता है, ठीक है। तो दो तीन पॉइंट है यहाँ पे लिखना पड़ेगा आपको। जैसे हम लोग बात करते हैं व्यू लेवल के बारे में, ठीक है, इसको अपर लेवल भी कहते हैं, ठीक है, इसको एक्सटर्नल लेवल भी बोल सकते हैं। ये क्या होता है, तो ये बेसिकली होता है जो डेटा दिखता है, व्यू हो गया, अपर हो गया, एक्सटर्नल, जो व्यू करता है, मतलब डेटा जो जिसको दिख रहा है वो इसका पार्ट हो गया, ठीक है। यानी अगर मैं बात करता हूँ यहाँ इसके बारे में, तो ये क्या होता है, डेटा यूजर यूजर एंड पे जो बन रहा है उसको हम लोग व्यू लेवल कहते हैं, ठीक है। दूसरा मैंने बोला कॉन्सेप्चुअल लेवल, ठीक है, दूसरा मैंने बोला कॉन्सेप्चुअल लेवल, ठीक, कॉन्सेप्चुअल लेवल, इसको हम लोग लॉजिकल लेवल भी बोलते हैं, इसको हम लोग लॉजिकल लेवल भी बोलते हैं। ये क्या बताता है, ये बेसिकली क्या बताता है, how the data is actually stored in physical medium, how data is actually store in physical medium, actual store in physical medium, sorry sorry ये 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 इसका नहीं, सॉरी सॉरी सॉरी, ठीक है। ये क्या डिस्क्राइब करेगा, it describe describe the data type, it describe the data type type and relation between relation between entity, entity मतलब टेबल, ठीक है। तो कॉन्सेप्चुअल लेवल मुझे ये बताता है कि भाई अगर जैसे मैंने एग्जांपल दिया कि एक मेरा डेटा है, एक आपका डेटा है, तो कौन सा डेटा किससे रिलेटेड है, किसका क्या डेटा टाइप है, ये रिलेशन बिटवीन एंटिटी है, वो भी मेरा कॉन्सेप्चुअल लेवल ही डिस्क्राइब करता है। व्यू लेवल जो हमें दिख रहा है, describe the view level, user level, जो यूजर जो दिख रहा है वो आपका व्यू लेवल हो गया, ठीक है। ये यूजर नहीं देख पाता, डेटा टाइप से क्या मतलब है किसी को, तो ये तो डेवलपर एंड से ही देखा जाता है। तो ये आ गया आपका कॉन्सेप्चुअल लेवल। तीसरा जो मैंने आपको बोला वो आपको मैंने बोला इंटरनल लेवल। तीसरा जो मैंने बोला वो मैंने बोला इंटरनल लेवल, और इसको हम लोग बोलते हैं फिजिकल लेवल भी बोलते हैं, ठीक है, फिजिकल लेवल। ये क्या बताता है, how the data is actually stored in physical medium, how data is actual store in physical medium, how data is actually stored in physical, ये मेरा हो गया फिजिकल लेवल। तो ये तीन तरह का, यानी कि जैसे मैंने बताया कि आ, जो हार्ड डिस्क में जब स्टोर होगा तो किस तरह स्टोर होगा, ये आपका फिजिकल मीडियम। आप जब भी फॉर्म फिलअप करते हो हमेशा ये लिखा रहता है कि इमेज शुड बी पच्चीस के बी। क्यों भाई ऐसा क्यों लिखा नहीं रहता? ऐसा इसलिए लिखा रहता है क्योंकि अगर वो सर्वर जो बना होगा उस सर्वर में स्पेसिफिक पता है कि इस एक मैंने हार्ड डिस्क लगाया है, यहाँ पे इतना यूजर का डेटा मेरे को स्टोर करना है, तो दैट्स वाई एक इससे आप कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये हमारा हो गया level of database. I hope you getting the point, ठीक है। तो ये डायरेक्ट क्वेश्चन इससे पूछा गया है, फिजिकल लेवल से क्वेश्चन, या फिर ये डायरेक्ट क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया है इससे, ठीक है।
जो लाइन लिखा गया इसी और पूछा गया ये कौन सा लेवल होता है, ठीक है। अब आते हैं थोड़ा सा बेसिक फंडामेंटल पे कि अगर हम बात करते हैं कोई भी अगर डेटाबेस हम डिजाइन कर रहे हैं, कोई भी डेटाबेस अगर डिजाइन कर रहे हैं, तो जस्ट इमेजिन कि हम लोग स्टूडेंट स्कूल का डेटाबेस अगर डिजाइन कर रहे हैं तो वहां पे डेटा क्या है मेरा। अगर स्टूडेंट कोई डेटाबेस हम डिजाइन कर रहे हैं, मान लीजिए स्कूल का डेटा क्या है, वहां पे स्टूडेंट डेटा है, टीचर्स डेटा है, कोर्स डेटा है, फी डेटा है, मतलब मल्टीपल एंटिटी है, हॉल कितने मेरे पास, ये सब यही सब डेटा होता है ना भाई। आप फॉर्म फिलअप करते हो आईबीपीएस के पास, तो आईबीपीएस आपका क्या क्या डेटा, स्टूडेंट डिटेल तो सारा रखता ही है, कितना सेंटर उसको देना है ये भी तो डिटेल रखता है, ठीक है। तो ये आईबीपीएस का डेटाबेस में हो कितने अलग, तो ये जो डेटा है इस डेटा को कैसे वो मैनेज करता है, तो बाय क्रिएटिंग अ टेबल, वो टेबल के फॉर्म में चीजों को मैनेज करता है, ठीक है। तो अगर हम मान लेते हैं कि किसी भी डेटाबेस के बारे में बात कर रहे हैं, स्टूडेंट का ही डेटाबेस लेते हैं, बहुत ईजी है ये, कॉलेज में भी आपने इसी का एग्जाम्पल पढ़ा होगा। तो अगर जब हम स्टूडेंट के बारे में बात करते हैं तो स्टूडेंट का डेटाबेस अगर मैं डिजाइन कर रहा हूँ, ये मेरा टेबल है, ठीक है, ये आपने टेबल देखा होगा। अच्छा मुझे कमेंट ये बता सकते हैं, is it table, is it table guys, ये क्या टेबल है? इसको हम लोग टेबल बोल सकते हैं क्या? क्या इसको हम लोग टेबल बोल सकते हैं? नहीं सर, ये अभी टेबल नहीं बना है। टेबल का मतलब होता है रो एंड कॉलम। तो अब ये टेबल बनेगा ऐसे, ये अब बना है table, this is the table, ठीक है, ये अब आपका टेबल बना है। तो अगर मैं यहाँ पे बात करता हूं तो कुछ टर्मिनोलॉजी के बारे में दिमाग में रखिएगा। सबसे पहले जैसे स्टूडेंट, स्टूडेंट क्या है यहाँ पे, स्टूडेंट को यहाँ पे हम लोग बोल सकते हैं कि ये मेरा स्टूडेंट क्या है, तो स्टूडेंट मेरा यहाँ पे एंटिटी है, स्टूडेंट मेरा क्या है, एंटिटी है, ठीक है। अब यहाँ पे अब मामला आगे बढ़ता है, हम मामला आगे बढ़ाएंगे और उसके बाद हम फिल करेंगे। अब मान लीजिए कि हम लिखते हैं स्टूडेंट आईडी, स्टूडेंट आईडी लिखते हैं, स्टूडेंट नेम लिखते हैं, ठीक है, स्टूडेंट एड्रेस लिखते हैं और स्टूडेंट फोन नंबर लिखते हैं। ये सारी चीजें हम लोग यहाँ पे लिखते हैं, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ, आईडी मेरा क्या हो गया, 101 हो गया, नेम मान लीजिए कि विवेक हो गया, ठीक है, एड्रेस मान लीजिए दिल्ली हो गया, ठीक है, आप फोन नंबर कुछ भी इसका एक्स वाई जेड। उसी प्रकार यहाँ पे भी कुछ रिकॉर्ड फिल करते हैं, ये पार्ट फिल हो गया। तो प्यारे बच्चों अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे एक लॉजिक यहाँ पे देख पाइएगा क्या है ये, तो बेसिकली ये जो पार्ट है, ठीक है, ये जो पार्ट है, ठीक है, इसे हम लोग क्या कहते हैं, ये आपका फील्ड है, ये आपका फील्ड हो गया, इसको हम लोग कॉलम कहेंगे और इसको हम लोग एट्रीब्यूट भी बोल सकते हैं, एट्रीब्यूट, ठीक है। फील्ड बोलो, कॉलम बोलो या एट्रीब्यूट बोलो, ऑल आर सेम, ठीक है। फील्ड, कॉलम, एट्रीब्यूट, टेबल के टर्म में कॉलम हो गया, डेटाबेस के टर्म में फील्ड हो गया और एट्रीब्यूट हो गया, ठीक है। चलिए ये वाले पार्ट को हम लोग क्या कहेंगे, अगर मैं बात करता हूं यहाँ पे ये वाला एरिया को, इस एरिया को क्या कहा जाएगा, इसे कहा जाएगा रो, इसे कहा जाएगा रिकॉर्ड और इसे कहा जाएगा टपल। इसको हम लोग टपल भी बोल सकते हैं। रो बोलो, रिकॉर्ड बोलो और इसको आप लोग टपल बोलो, ये इसका पार्ट हो गया, ठीक है। रो बोलो, रिकॉर्ड बोलो और टपल बोलो, ये इसका पार्ट हो गया, ठीक है। अब आते हैं अगले पॉइंट पे और यहाँ पे देखने की कोशिश करते हैं अगला पॉइंट क्या है। तो आईडी है, नेम है, एड्रेस एंड ऑल दैट, ये सब इसका पार्ट हो गया, ठीक है। अब थोड़ा सा यहाँ पे आप समझते हैं चीजों को क्या करना पड़ता है यहाँ पे, ठीक है। जैसे कि अगर मैं बोलता हूँ यहाँ पे ID, name, address and phone number हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे दो तीन टर्म है, जैसे एक टर्म होता है मेरा स्कीमा, ठीक है, एक टर्म है मेरा स्कीमा, एक टर्म मेरा होता है इंस्टांसेस, इससे न्यूमेरिकल आगे बनेगा, ठीक है। आ, उसके बाद एक टर्म होता है डिग्री, उसके बाद एक टर्म होता है कार्डिनलिटी, ठीक है, कार्डिनलिटी हो गया, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ इन सारी चीजों के बारे में, तो मेरे स्कीमा क्या होता है, स्ट्रक्चर ऑफ डेटाबेस। स्कीमा क्या होता है प्यारे बच्चों, तो structure of database, structure of database, structure of database को हम लोग स्कीमा कहते हैं, ठीक है। इंस्टांसेस क्या होता है, इंस्टांसेस होता है यानी कि हम टेबल सिर्फ डिजाइन किए, अभी रिकॉर्ड इसमें फिल नहीं किया, दैट इज कॉल्ड स्कीमा, ढांचा जो हम लोग बना रहे हैं। स्कीमा दो प्रकार का हो सकता है, एक फिजिकल स्कीमा, एक लॉजिकल स्कीमा। फिजिकल ऑलरेडी पता है कि हार्ड डिस्क में कैसे होगा, इसका भी तो ध्यान रखा जाएगा, तो वो फिजिकल स्कीमा, लॉजिकल जो सिर्फ लेआउट बना रहे हैं, ये मेरा लॉजिकल स्कीमा। तो स्कीमा दैट मीन्स स्ट्रक्चर, ठीक है। ये जब आगे पढ़ रहे होंगे तो बहुत इस वर्ड का इस्तेमाल किया जाएगा न्यूमेरिकल्स वगैरह में, तो ये समझ में आ गया। इंस्टांसेस मतलब content of database, actual content यानी स्नैपशॉट, ठीक है, actual content of database, actual content of database is known as instances, ठीक है, ये इसका पार्ट हो गया, ठीक है। डिग्री क्या है, डिग्री क्या है, number of attribute, number of attribute. तो जैसे कि यहाँ कितने एट्रीब्यूट, एक दो तीन चार, चार कॉलम है, तो इसकी डिग्री चार हो गई। तो ये क्या होता है, नंबर ऑफ एट्रीब्यूट होता है, नंबर ऑफ एट्रीब्यूट होता है, ठीक है। उसके बाद कार्डिनलिटी, इसमें रिकॉर्ड टोटल कितने, तीन रिकॉर्ड है, तो इसकी कार्डिनलिटी कितनी, नंबर ऑफ रिकॉर्ड बोल सकते हैं, नंबर ऑफ रिकॉर्ड या टपल, नंबर ऑफ रिकॉर्ड बोलो या उसको टपल बोलो, ऑल आर सेम, ठीक है। नंबर ऑफ रिकॉर्ड बोलो या नंबर ऑफ टपल बोलो, ऑल आर सेम, ठीक है। क्लियर है सारे बच्चे बोलो यस सर क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं।
क्लियर है? तो अब बढ़ते हैं थोड़े दूसरे पॉइंट पे। तो ये सारा है बेसिक फिनोमिना जो आपको यहाँ पे पता होना चाहिए। एग्जाम में जैसे कभी हम लोग आगे पढ़ रहे होंगे कि एक टेबल है जिसमें इतने कॉलम है, ठीक है। एग्जाम में क्वेश्चन ऐसा बना था कि एक टेबल है जिसमें आ, जिसकी कार्डिनलिटी चार है और हमने चार नए रिकॉर्ड ऐड कर दिए, तो टोटल नंबर ऑफ कार्डिनलिटी कितनी होगी, ये क्वेश्चन बनता है। इतने डिग्री है, इस किसी टेबल की डिग्री दस दिया हुआ और हम लोग तीन नए फील्ड को ऐड कर रहे हैं, फील्ड का नाम दे दिया रहेगा कुछ भी, तो टोटल फील्ड कितने हो जाएंगे। या कभी क्रॉस प्रोडक्ट कार्टेशियन प्रोडक्ट जो निकालना पड़ता है उससे भी कि एक टेबल की डिग्री इतनी है, दूसरे टेबल की डिग्री इतनी है, तो दोनों का कंबाइंड फॉर्म में कार्टेशियन प्रोडक्ट में कितनी डिग्री होगी, ऐसे करके एग्जाम में क्वेश्चन बने। लेकिन पहले आपको ये तो पता होना चाहिए डिग्री होती क्या है, that's why discussing there. Okay, तो ये क्लियर हो गया सबको, कोई कंफ्यूजन नहीं यहाँ पे। I hope you getting the point. अब बढ़ते हैं अगले पॉइंट पे, ठीक है, जिस पे पूरा डेटाबेस खेलता है वो है मेरा कीज, टाइप्स ऑफ की, ठीक है। सबसे पहले अगर मैं बात करता हूं तो वो मेरा है, अगर मैं बात करता हूं प्राइमरी की। प्राइमरी की क्या होता है, तो प्राइमरी की कहने का मतलब है एट्रीब्यूट, एक ऐसा attribute which uniquely identify each record, which uniquely identify each record, each record, which uniquely identify each record and does not store null value, and does not store null value, null value. यानी एक ऐसा एट्रीब्यूट जो सबसे यूनिक होगा एंड प्लस नॉट नल होगा, ठीक है, यूनिक होगा एंड नॉट नल होगा, ठीक है, यूनिक होगा एंड नॉट नल होगा, this is the way, unique होगा और नॉट नल होगा, ये इसका पार्ट हो गया, यूनिक है और नॉट नल है, ठीक है, ये इसका पार्ट हो गया। यानी मैं अभी एग्जांपल से समझा दूंगा। तो एक ऐसा एट्रीब्यूट जो यूनिक है, नॉट नल है, उसको हम लोग कहते हैं क्या, उसको हम लोग प्राइमरी की कहते हैं। दूसरा आपका होता है कैंडिडेट की, कैंडिडेट की, Minimal set of attribute, minimal minimal set of attribute which uniquely identify, which uniquely identify each record, identify each record, ठीक है। प्राइमरी की एक एट्रीब्यूट होगा और ये क्या है, एक से अधिक एट्रीब्यूट हो सकता है, ठीक है। एक होता है मेरा क्या है, एक मेरा क्या होता है, सुपर की। सुपर की क्या हो गया, सेट ऑफ एट्रीब्यूट या group of attribute, set of attribute, set of attribute, set of attribute which uniquely identify each record, which uniquely identify each record, each record, उसको हम लोग क्या कहते हैं, उसको हम लोग सुपर की कहते हैं, ठीक है। समझिएगा, अगर मान लीजिए कि कोई रिलेशन आर है, ठीक है, कोई रिलेशन आर है। हाँ, एक चीज और कि प्राइमरी की एंड कैंडिडेट की है, दोनों सुपर की का part, primary key and candidate both are the part of super key, both are the part of super key, ठीक है। एग्जांपल के तौर पे कोई रिलेशन है जिसका एट्रीब्यूट है ए है, बी है, सी है, डी है, ये इसका एट्रीब्यूट है। तो अगर मैं बात करता हूं प्राइमरी की पे, तो प्राइमरी की क्या हो सकता है, ए इसका प्राइमरी की बन सकता है, ठीक है। कैंडिडेट की क्या बन सकता है, ए बी इसका कैंडिडेट की बन सकता है, ए बी, ए बी इसका कैंडिडेट की बन सकता है, ठीक है। सुपर की क्या हो सकता है, सुपर की मेरा हो सकता है ए हो सकता है, ए बी हो सकता है, ए बी सी हो सकता है, ए बी सी डी हो सकता है, व्हाट एवर यू हैव, ठीक है। ये सब इसका सुपर की हो सकता है, ठीक है। सुपर की फाइंड आउट करने के लिए भी क्वेश्चन बनता है कि एक एट्रीब्यूट में टोटल सुपर की कितने हो सकते हैं, ठीक है। तो ये हम लोग आगे फाइंड आउट न्यूमेरिकल से इसको सीख रहे होंगे, तो पहले समझिए कि सुपर की होता है क्या है, ठीक है। ग्रुप सेट ऑफ एट्रीब्यूट है, बहुत सारा सेट ऑफ एट्रीब्यूट है जो यूनिकली आइडेंटिफाई कर रहा है, that is the super key, और ये दोनों है वो इसका सब पार्ट हो सकता है।
ठीक है। तो जो ब्रॉड आइटम है वो आपका सुपर की है, जो नैरो आइटम है वो आपका प्राइमरी और कैंडिडेट की है, ठीक है। उदाहरण के तौर पे जिस स्कूल में हम बात करते हैं, स्कूल में सिर्फ रोल नंबर होता है हमारा, तो वो मेरा प्राइमरी की, लेकिन वही बैंक में अगर हम जाते हैं तो हमें एक से अधिक चीजें वहां पे देखने को मिलती है, तो वो कैंडिडेट की हो गया। मेरा रोल नंबर है, मेरा आ, उसके बाद सॉरी रोल नंबर, वहाँ अकाउंट नंबर है, रजिस्ट्रेशन नंबर, ये सारी चीजें आपको वहां पे देखने को मिलती है, तो वो उसका पार्ट हो गया, ठीक है। तो this is all about the thing of super key. I hope you getting the point. कोई कंफ्यूजन नहीं? चलिए अब मामला आगे बढ़ाते हैं और क्या है उस पर बात करते हैं। प्राइमरी की हो गया, सुपर की हो गया, कैंडिडेट की हो गया और सुपर की हो गया, ऑल that, ये सब इसका पार्ट हो गया। Yes, CK, PK and CK both are the subset of CK. Yes, we can say subset of C. Yes, this is absolutely right. ठीक है, चलिए तो ये एक की और है, ठीक है, जो आगे नीड पड़ेगा, फॉरेन की। फॉरेन की, फॉरेन की क्या होता है? फॉरेन की कहने का मतलब होता है it should be the primary key of, it should be the primary key of another table, should be primary key of another table, primary key of another table, it should be primary key of another table. ये प्राइमरी की होगा किसी और टेबल के बारे में, it should be the primary key of another table, ठीक है। पहला पॉइंट ये हो गया। It is based on, based on referential integrity, integrity, it's based on referential integrity, ठीक है। ये रेफरेंशियल इंटीग्रिटी पे बेस्ड होता है। आ, समझते हैं इसको कि ये क्या है। पहले सबसे पहले ये कि खुद के टेबल का ये पार्ट नहीं होगा। एग्जाम्पल के तौर पे अगर मानते हैं कि कोई रिलेशन आर वन है, ठीक है, आर वन में एट्रीब्यूट जो है वो क्या है, कोरिलेशन आर वन है, एट्रीब्यूट है ए, बी और पी। एक रिलेशन आर टू है जिसमें हमारे एट्रीब्यूट है वो क्या है, वो हमारे एट्रीब्यूट जो वहां पर है वो मेरा है पी क्यू आर, ठीक है। तो पी इसके लिए क्या बन रहा था, पी इसके लिए प्राइमरी की बन रहा था ना, पी इसके लिए क्या था, तो पी आर टू के लिए मेरा प्राइमरी की है, आर टू के लिए ये तो मेरा प्राइमरी की है, आर टू के लिए ये मेरा प्राइमरी की है, लेकिन पी आर वन के लिए क्या है, आर वन के लिए ये फॉरेन की है, आर वन के लिए ये मेरा फॉरेन की हो गया, ठीक है, समझ में आ गया। तो ये पी के वजह से ही दोनों टेबल में हम रिलेशन बना सकते हैं, ठीक है। It is based on reference integrity, it should be the, एक लाइन और ऐड करते हैं, use to establish relationship between two and more table, use to establish, use to establish relation between two and more table, relation between two and more table, two and more table, two and more table, ठीक है, ये इसका पार्ट हो गया। Used to establish relation between two and more table, should be the primary key of another table, it is based on reference and integrity, ये सब इसका पार्ट हो गया। I hope you getting the point, समझ में आ गया, क्लियर है यहाँ पे। I hope किसी तरह का दिक्कत नहीं होना चाहिए आपका, ठीक है, ठीक है, ये आपका किसी तरह का दिक्कत यहाँ पे नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट पार्ट पे आते हैं। Used to establish relationship between two and more table, should be the primary key of another table, uh, it is based on reference integrity, ठीक है, ये इसका पार्ट हो गया। I hope you, ये पूरा टाइप ऑफ की है वो कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में अब छप गया होगा, अब किसी तरह का चैलेंज यहाँ पे नहीं आएगा। अब की है वो आप फाइंड आउट कर लोगे, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं और आगे जो कॉन्सेप्ट हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, यहाँ से आपको ये डेफिनेशन नहीं पूछा जाएगा, ठीक है, आपको इससे रेफरेंशियल इंटीग्रिटी समराइज करने के लिए आएगा क्वेश्चन डायरेक्ट, लेकिन पहले ये आपको पता होना चाहिए फॉरेन की क्या होता है, प्राइमरी की होना क्या होता है, ये सब क्वेश्चंस यहाँ पे बनेगा आपको, ठीक है। सुपर की कितना हो सकता है किसी टेबल में, ये फाइंड आउट करने के लिए, ठीक है। तो कल उसका हम न्यूमेरिकल्स वगैरह भी कर रहे होंगे हम लोग, तो ये सारी चीजें हैं जो आपको यहाँ पे पूछा जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट पे अगर हम बात करते हैं, अब यहाँ पे एक पंगा आ जाता है, आ, जो अगला सेगमेंट हमारा होगा ई आर डायग्राम से क्वेश्चन। जैसे मॉडल के बारे में बात करते हैं, ई आर मॉडल भी आपके लिए इंपॉर्टेंट बनता है। ई इससे डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, ई आर मॉडल से डायरेक्ट क्वेश्चन है, ठीक है, सिंबल वाला क्वेश्चन, ई आर मॉडल, ठीक है। ई आर मॉडल से क्या है, तो टाइप्स ऑफ मतलब सिंबल का यूज पूछा जाता है, ज्यादा कुछ नहीं, सिंबल या कभी ड्राइव करने के लिए ऐसा कुछ क्वेश्चंस बनेगा। तो ई आर मॉडल हम लोग क्या कहते हैं, एंटिटी शिप रिलेशनशिप मॉडल। तो बेसिकली क्या है कि डेटाबेस के बीच में रिलेशन जो है, डेटाबेस जो भी डेटा है, स्टूडेंट है, कोर्स है, टीचर, इस रिलेशन को जो हम डायग्रामेटिकली जो विजुअलाइज करवाते हैं वो ई आर डायग्राम के माध्यम से करवाते हैं। किसी भी डेवलपर के पास क्या होता है, ये ई आर मॉडल ही होता है, इसी के बिहाफ पे दो टेबल के बीच रिलेशन ये स्टैब्लिश कर देता है, क्वेरी उसी तरह ये लिख देता है। तो ई आर मॉडल में दो तीन चीजें जो आपको समझना चाहिए, जैसे कि एंटिटी, एंटिटी को रिप्रेजेंट करने के लिए क्या इस्तेमाल किया जाता है, तो यहाँ पे रेक्टेंगल रिप्रेजेंट किया जाता है, ठीक है। इसी तरह एंटिटी का एक टाइप होता है वीक एंटिटी, वीक एंटिटी, वीक एंटिटी को कौन रिप्रेजेंट करता है? तो वीक एंटिटी को डबल रेक्टेंगल में रिप्रेजेंट किया जाता है, ये आपका। अब वीक एंटिटी क्या है? वीक एंटिटी एक ऐसा एंटिटी, जैसे एंटिटी का मतलब टेबल होता है, एक ऐसा एंटिटी जिसमें प्राइमरी की नहीं होता उसको वीक एंटिटी कहते हैं। और ये भी टेबल है, ये भी टेबल है, दोनों फर्क है, इसमें कोई प्राइमरी की नहीं होगा, ये इसी से बेस्ड होगा। जैसे हम बैंक में अगर बात करते हैं लोन, लोन मेरा एंटिटी बन सकता है, लेकिन ईएमआई जो है वो वीक एंटिटी है, ठीक है, ये इसका पार्ट हो गया। इसके बाद है आपका एट्रीब्यूट, ठीक है, एट्रीब्यूट भी जो आपका क्या है, एट्रीब्यूट, एट्रीब्यूट आपका क्या है, वो भी आपका इक्लिप्स से रिप्रेजेंट किया जाता है, वो आपका इक्लिप्स से रिप्रेजेंट किया जाता है एट्रीब्यूट। अब इसके भी टाइप है, इसके भी टाइप अगर मैं बात करता हूं तो ये आपका टाइप हो गया, इसको कहा जाता है की एट्रीब्यूट, इसको कहा जाएगा की एट्रीब्यूट, वो कहा जाएगा, ठीक है, ये की एट्रीब्यूट हो गया। दूसरे पॉइंट पे अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे, दूसरा पॉइंट क्या होता है, ठीक है, इसको कहा जाता है derived attribute, dash derived attribute. Derived attribute क्या हो गया, हम एज फील करते हैं, हमें, हमें मिल जाता है, आ, हम डेट ऑफ बर्थ फील करते हैं, हमें एज पता चल जाता है, that is a derived attribute, ठीक है। Multi value attribute, multi value attribute, ये मल्टी वैल्यू एट्रीब्यूट को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है, ये मल्टी वैल्यू एट्रीब्यूट को रिप्रेजेंट करता है, this is the multi value. इसके अलावा अब मल्टी वैल्यू एट्रीब्यूट सबके बारे में बताता हूँ, जैसे एंटिटी समझा दिया, वीक एंटिटी क्या है ये समझ में आ गया, एट्रीब्यूट मैंने समझ, की एट्रीब्यूट यानी कि प्राइमरी की को उससे रिप्रेजेंट करेंगे, ड्राइव्ड एट्रीब्यूट जैसे मैंने बताया कि हम डेट ऑफ बर्थ फिल करेंगे, एज एक्सट्रैक्ट हो जाएगा, तो ड्राइव्ड एट्रीब्यूट। मल्टी वैल्यू क्या है, फोन नंबर, एक से ज्यादा वैल्यू हम लोग स्टोर कर रहे हैं, वो मल्टी वैल्यू एट्रीब्यूट हो गया। इसके बाद मेरा है रिलेशन, ठीक है, रिलेशन कार्डिनलिटी भी इसी को दिखाते हैं, रिलेशन। तो रिलेशन को यहाँ पे ऐसे डायमंड से रिप्रेजेंट किया जाता है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं टाइप ऑफ रिलेशन पे भी हम बात करते हैं, टाइप ऑफ कार्डिनलिटी भी इसको बोल सकते हैं, टाइप ऑफ रिलेशन पे हम बात करते हैं, ठीक है, तो वो क्या होता है, one to many, many to one, one to one और मेनी टू मेनी, ठीक है, ये इसकी रिलेशनशिप हो गए। इसके बाद होता है कनेक्शन, इसके बाद होता है कनेक्शन। कनेक्शन जो है वो उसको एरो से रिप्रेजेंट किया जाता है, ठीक है, दिस इज द वे, ये हो गया इसके बारे में। I hope you getting the point, ठीक है। चलिए तो this is the day of the, आज हम लोग डिस्कस करते हैं डेटाबेस हम लोग स्टार्ट किया था। डेटाबेस में हमें आ, मैंने पहले ही सिलेबस से बताया था क्या क्या चीज़ें। तो आज फंडा अभी आपका जो मेन फोकस पार्ट रहेगा वो क्या रहेगा, इस पे आपको normalisation, SQL, transaction system, concurrency system, ये चार पार्ट पे आपको काम करना पड़ेगा। ये चार चीज पे अगर आपको कमांड है, you can grab them opportunity, ठीक है। तो डीबीएमएस क्या है, ये फंडामेंटल पार्ट है। Today is the first class, that's why discussing the fundamental part. What is RDBMS, relation plus table, ER code जो बारह रूल दिए थे उसके बाद मॉडल पे बात की, तो इतने सारे मॉडल का इस्तेमाल हम लोग करते हैं, और भी कुछ एडिशनल दिए। फिर लेवल और डेटाबेस पे मैंने बात किया कि लेवल कितने प्रकार का हो, तो उस पर मैंने डिस्कशन किया। आफ्टर दैट मैंने टाइप्स ऑफ लेवल को मैंने डिस्क्राइब करा कि कौन किसका यूज कर रहा होता है। आफ्टर दैट मैंने सारे टर्मिनोलॉजी को डिस्कशन किया, क्या इसमें होता है, डिग्री कार्डिनलिटी क्या होता है। फिर मैंने टाइप्स ऑफ की, प्राइमरी की के बारे में बात की, फिर मैंने कैंडिडेट की के बारे में बात की, सुपर की के बारे में बात की, क्या रिलेशन है वो हम लोग एग्जाम्पल के माध्यम से यहाँ पे समझे। After that we discussing about the foreign key, foreign key क्या है ये कॉन्सेप्ट हम लोगों ने समझा, ठीक है। फिर हम लोगों ने ईआर मॉडल के सिंबल्स को डिस्कस किया, ठीक है। दैट्स ऑल. तो that's all of the day. आज के लिए इतना ही रखेंगे, फिर मिलेंगे कल वाली वीडियो में। कल से फिर हम लोग नॉर्मलाइजेशन कल डिस्कस करेंगे। बिल्कुल मैंने आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट चार बता दिया ना, ठीक है। I T Y Vivek sir Telegram है, आप उसमें कनेक्ट हो सकते हैं, कम्युनिटी भी यही में आपको मिलेगा, app I T Y Vivek sir, okay, you can connect with them and send your query and whatever you have doubt, I T Y Vivek sir, ठीक है। तो SQL, normalisation, relational algebra, transaction system, concurrency control, तो ये तीन चार पॉइंट है जिस पे आपको ज्यादा काम करना पड़ेगा, ठीक है। दैट्स ऑल, मिलते हैं अगले वीडियो में। क्लास के बाद अपना फुटबॉल रिव्यू देना ना भूले, that is appreciation for me, ठीक है। Take care, wish you very all the best. We can connect the form के बारे में। अभी फॉर्म आपका जुलाई से फिलअप हो, जून या जुलाई से फिलअप होना स्टार्ट होगा आरआरबी का, तो आप लोग कनेक्ट रहिएगा। मैंने आपको बता चुका है कि आईटीवाई विवेक सर में आपको कनेक्ट रहना है। जी जी जैसे जैसे को सेबी का है, इलेक्शन का कारण दो महीना थोड़ा सा डिले हो गया। अभी जैसे जून में दो चार जून को रिजल्ट है, जैसे रिजल्ट हो जाएगा सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा फिर, ठीक है। वैकेंसी आपको जितना मैंने बताया उतना आपको मिलेगा वहां पे। पहले जम के तैयारी कीजिए, फॉर्म आएगा उस समय एक दिन का फॉर्म फिलअप करना, फॉर्म फिलअप कर लीजिएगा, ठीक है। तैयार होइए पहले, ठीक है। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है कंपनी का तो you are eligible for also scale two, तो नोटिफिकेशन आएगा वो मैं आपको आ, आ, बता दूंगा कि आपको क्या एलिजिबल है, आप हमसे कम्युनिकेट कर लीजिएगा। एक साल का एक्सपीरियंस बहुत अच्छा है, आप स्केल टू जो आरआरबी का आएगा उसके लिए आप एलिजिबल हो जाइएगा, ठीक है। एनीथिंग एल्स? ओके बेटा, टेक केयर। और कोई doubt? No doubt. Take care, good luck, wish you all the very all the best. मिलते हैं फिर अगले क्लास में, थैंक यू। इस क्लास का पीडीएफ मैं आपको देता हूँ, एक सेकेंड।
ठीक है, जा चुका है, थैंक यू।